दोस्तों नमस्ते, चैनल में आपका फिर से स्वागत है। ये आखिरी रीडिंग है, इसके बाद रीडिंग नहीं होगी। पंद्रह अक्टूबर की जिन जिनकी सिलेक्शन हुई है, पंद्रह अक्टूबर के बाद जिनकी जिनकी रीडिंग होनी है उनका तीस अक्टूबर तक का राउंड है, तो अभी आप कुंडली भेज सकते हैं। तो अगर आपकी रीडिंग पंद्रह अक्टूबर तक नहीं हुई है तो आप अपनी रीडिंग के लिए रिपीट लिख के और नया स्क्रीनशॉट खींच के व्हाट्सएप पे ड्रॉप कर दीजिए। जो डिस्क्रिप्शन में नंबर है उस पर व्हाट्सएप पे ड्रॉप कर दीजिए, पहले भी आपने ड्रॉप किया है। और अगर आप लोग फिर से पहली बार देख रहे हैं तो जैसे मैं कहता हूँ, सिलेक्टेड कुंडलीज की फ्री kundli reading होती है और पर्सनल रीडिंग भी होती है। पर्सनल रीडिंग के लिए आप कॉल कर सकते हैं मेरे को, जो कि चार्जेबल रहेगी। लेकिन अगर आप फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करवाते हैं तो सिलेक्टेड कुंडलीज की होती है, मतलब जो सिलेक्ट होती है उनकी होती है। अभी तीस अक्टूबर तक का राउंड चल रहा है, अगर आपकी भी सिलेक्शन हो जाती है तो आपकी रीडिंग हो जाएगी। आप डिस्क्रिप्शन में जो नंबर है उस पर व्हाट्सएप ड्रॉप कर दीजिए। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आपके दो सवालों के जवाब दिए जाएंगे, अपना date of birth, time, place, नाम, जेंडर वगैरह, और क्या बोलते हैं अपने पसंद के दो सवाल, और चैनल सब्सक्राइब करके व्हाट्सएप ड्रॉप कर दीजिए। अगर वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं तो चैनल सब्सक्राइब करिए, प्लीज़ लाइक करिए और कमेंट करिए। बहरहाल अभी जो रीडिंग होनी है, अभी मेरे को दूसरी भी मैंने कहा अपने, अपने कुछ और भी जो वीडियोस हैं, जैसे केतु की मैंने फर्स्ट हाउस पे जो इफेक्ट्स हैं उसके रिगार्डिंग मैंने बात करनी है, तो उसके वीडियोस बनाने हैं मेरे को। मैं कोशिश करूँगा जितनी जल्दी हो सके बनाऊँ, और लगन वाइज भी मेरे को रीडिंग देनी है तो वो भी करूँगा। बहरहाल इस वीडियो को देख लेते हैं। ये वीडियो जो है ये हंसा जी की है। हंसा जी की एज थर्टी ईयर्स है, हाँ तीस साल की एज है हंसा जी की। और हंसा जी का सवाल ये है जी कि शादी क्या, कैसी होगी, मतलब शादी लव होगी अरेंज होगी, और job का उनका job जा चुका है तो job का पूछ रही हैं, और ये भी पूछें कि मैं अब्रॉड सेटल होने के चांसेस है कि नहीं है। हंसा जी पहले दूसरे सवाल को ले लेते हैं। job सेटलमेंट, आपकी job अगर गई है तो ये शनि के भी आपकी महादशा काफ़ी टाइम से चल रही थी। अगर आप देखें तो शनि की महादशा काफ़ी पहले से चल रही थी, लेकिन गुरु के अंतर्दशा लगी थी दो हज़ार इक्कीस के आसपास शायद, और जो कि ख़त्म हो रही है सितंबर के चौबीस तारीख को आपकी गुरु की अंतर्दशा ख़त्म होगी। तो सितंबर के चौबीस तारीख को अगर आप गुरु की अंतर्दशा आपकी ख़त्म हो रही है तो मैं आपको ये बोलूँगा जी कि इस टाइम पे आपको job के अलावा अगर आपकी job गई है तो आपको यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको फोकस कहीं और करना पड़ेगा। हो सकता है आपको अपने लाइफ में एजुकेशन से रिलेटेड या कुछ फैमिली मैटर्स रिलेटेड आपको अपना फोकस ट्रांसफ़र करना चाहिए। हो सकता है जी कि यहाँ पे आपको बेनिफिट्स वहाँ से मिले। आपने उस सवाल इसके अलावा आपने मुझसे पूछा नहीं तो मैं उसके रिगार्डिंग बोलूँगा नहीं, लेकिन यहाँ पे अभी चांसेस आपको job से ज़्यादा, job वैसे क्यों गई है मुझे नहीं पता, बट उसकी प्राय मुझे लगता है प्रायोरिटी के रीज़न से गई है, कुछ और रीज़न आए हैं इस वजह से आपने अपनी नौकरी छोड़ी है या चली गई है शनि की महादशा में। दूसरा, शनि सातवें घर पर बैठा है तो कहीं ना कहीं बिजनेस को डिनोट करता है। तो अगर आप अपना काम भी शुरू करती हैं या पर्सनल काम भी करना चाहती हैं फैमिली से सपोर्ट लेके या फैमिली के साथ, तो भी ये चांसेस बनता है। केतु सेकंड हाउस दसवें घर में बैठा हुआ है, हालांकि पॉजिटिव उतना नहीं है केतु यहाँ पे बैठा हुआ, लेकिन पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ पे यह है कि यहाँ पे आपके नौकरी को लेके केतु कहीं ना कहीं यहाँ पे डिस्टर्बेंस देगा या फादर को लेके देगा।
तो दोनों में से किसी एक चीज़ को लेके ज़रूर डिस्टर्बेंस रहेगी। अगर नौकरी को लेके है तो आप जॉब प्रोफाइल को छोड़ के बिजनेस में भी फॉरवर्ड कर सकती हैं, काम कर सकती हैं। अभी कहीं ना कहीं एजुकेशन अपनी नॉलेज को बढ़ाने का साइन दिखा रहा है और कहीं ना कहीं एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी को लेके कहीं ना कहीं या फैमिली मैटर्स को लेके कहीं ना कहीं रीजंस दिखा रहा है, शायद इस वजह से आपको कोई प्रॉब्लम हुई है। आगे ज़्यादा नहीं बोलूँगा क्योंकि यहाँ पे आपने जो सवाल पूछा मैं उसी पे फोकस करूँगा। दो सवाल है। मैरिज का आपने पूछा है, देखिए शनि सातवें घर में बैठा हुआ है और शुक्र की दृष्टि पड़ रही है सीधा, लगन में शुक्र बैठा है, सूर्य की लगन है आपकी, आप था का ऑथोरिटेटिव हैं या आपकी फैमिली ऑथोरिटेटिव या आपकी लैंग्वेज में ऑथोरिटेटिव, उसको थोड़ा सा संभालने की कोशिश करिए। साइमल्टेनियसली बोलूँगा जी कि मैरिज आपका love marriage होने या आउट ऑफ कास्ट मैरिज होने के ज़्यादा चांसेस बनते हैं। रीज़न बीइंग यहाँ पे शनि सातवें घर में बैठा और शनि अपनी राशि में बैठा है तो अपनी पसंद की शादी और शुक्र की दृष्टि पड़ी, शुक्र is kind of a charming personality, तो आपकी पर्सनैलिटी चार्मिंग होगी, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी और काफ़ी सुंदर बनाता है इंसान को। तो ये कहीं ना कहीं हो सकता है कि शुक्र की दृष्टि और शनि की अपने प्रेजेंस अपने हाउस में सेवन्थ हाउस को मैरिज के घर में बैठने के कारण और जुपिटर का भी सेकंड हाउस में बैठने के कारण हो सकता है आपकी जो पसंद हो उससे आपकी शादी हो जाए और वो घर वाले भी मान जाए और घर वालों का सपोर्ट मिले और जुपिटर उनके घर वालों का भी सपोर्ट मिले और कहीं ना कहीं ये गेन लॉस हो। इसके रिगार्डिंग फाइनेंस को लेके मैं नहीं बात करूँगा, लेकिन ये ज़रूर बोलूँगा जी कि जिसको जो पसंद करते हैं जिनसे वो नीचे शादी करिएगा, जो उससे सच में आप प्यार करते हैं, कोई भी बैलेंसिंग एक्ट मत करिएगा। बैलेंसिंग एक्ट करेंगी तो कहीं ना कहीं लॉस होगा। देखिए सब कुछ देखने के चक्कर जो फीलिंग है उस पर ज़्यादा फोकस करिएगा, ठीक है। जो फील करती हैं किसी पर्सन पे उसके रिगार्डिंग फोकस करके शादी करेंगी तो बेहतर रहेगा। अब बात कर लेते हैं जी कि अब्रॉड को लेकर आपने एक सवाल पूछा। देखिए बारहवें घर का लॉर्ड चार नंबर लिखा है, ग्यारहवें घर में बैठा है, मतलब आय के घर में बैठा है, तो बाहर से इनकम दिखाता है। तो अगर आप अपनी नॉलेज, अपने अपनी अपनी नॉलेज को बढ़ाएं, अपनी क्षमता को बढ़ाएं, और आपकी अभी महादशा चल रही है शनि की, उसमें अंतर्दशा चल रही है जुपिटर की, अगर इस टाइम पे नहीं हुआ तो मरकरी की महादशा चलेगी। इसके बाद 2024 के बाद सितंबर के मरकरी की महादशा चलेगी। मरकरी तीसरे घर में बैठा तो अपनी मेहनत से ज़रूर आप कोशिश कर सकते हो। और लगन में शुक्र बैठा है तो नो डाउट आपकी पर्सनैलिटी, आपकी मेहनत, अपने चार्म, अपने लुक से कहीं ना कहीं आप हो सकता है। और मंगल के साथ बैठा, हालांकि मंगल यहाँ पे आपके क्या बोलते हैं भाग्य का मालिक है, ओ तो भाग्य का मालिक है, अपनी मेहनत ज़रूर करिए। मैं भाग्य का मालिक होकर मंगल तीसरे घर में बैठा, बिल्कुल सही, आप मेहनत करिए, आपका अब्रॉड जाने के चांसेस बन सकते हैं। अब्रॉड जाने के चांसेस बने ना बने, लेकिन बाहर से ज़रूर इनकम हो सकते हैं। ये भी हो सकता है जी कि आपकी जो फ्रेंड सर्कल में, अब बाहर बर्थ प्लेस से बाहर कह रहा हूँ, ये हो सकता है फॉरेन भी हो सकता है और ये भी हो सकता है जी कि अपने बर्थ प्लेस से इंडिया में भी कहीं, लेकिन चांसेस है कि अगर आप बाहर भी ट्राई करेंगे तो ज़रूर हो सकता है और इसमें आपको बेनिफिट मिलेगा। पार्टनरशिप में जाएंगी तो भी बेनिफिट मिलेगा। सातवें नंबर का अच्छा है तो बिजनेस पार्टनरशिप में जाएंगी तो अच्छा बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। आप इनकम हो, आपकी इनकम के घर में मून बैठा है, मून के लिए आप कुछ उपाय ज़रूर कर सकती हैं और उससे आपका जो बेनिफिट्स हैं वो बढ़ जाएंगे। अगर आप चाहते हैं अब्रॉड सेटल होने के लिए तो आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक ठीक है हंसा जी, थैंक यू.